भारत बनाम india, आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद आज जो राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक परिस्थितियाँ बन गई हैं और एक विशेष दौर के बाद जब हमने आज़ादी का सपना देखा और आज़ादी को प्राप्त किया, जब लाल किले के प्राचीर से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री के रूप में देश की आज़ाद जनता को संबोधित करते हुए उससे महत्वाकांक्षाओं से जोड़ा और बड़ी-बड़ी बातें की आज़ादी के सपनों को लेकर के। उसके बाद आज तक की जो यात्रा हुई, राजनीतिक यात्रा हुई, जनतांत्रिक यात्रा हुई और जिस तरह की संसदीय प्रणाली को हमने स्वीकार किया और जिन उच्च मूल्यों को, मर्यादाओं को लेकर के हमने देश के भविष्य का सपना देखा, उसके सात दशक के इस कार्यकाल में हमें ये लगता है कि जनतांत्रिक मूल्यों का जो हरण हुआ है, जो अपहरण हुआ है, उसके कारण बार-बार जनता को ठगा गया है। कि जिस मूल्य पर, जिस आधार पर, जिन सपनों को लेकर के हम वोट देने जाते हैं, उनको बार-बार उन सपनों से हमको आहत किया जाता है, हमें ठगा जाता है और हमें कहीं का नहीं रहने दे दिया जाता, बल्कि हमें लगता है कि जनतंत्र की यह प्रणाली ठगों की प्रणाली हो गई है और ठग विद्या में जो माहिर लोग हैं, जो उस्ताद लोग हैं, जो अवसरवादी लोग हैं, जो क्षेत्रीयता को, जो जातिवाद को पनपा रहे हैं, जो पूंजीपति वर्ग को विशेष रूप से समर्थन कर रहे हैं और जो इस देश के मूल्यों का कचरा बना करके जो सत्यानाश करने पर तुले हुए हैं, वो अल्टीमेटली पावर स्ट्रक्चर में सबसे अधिक सशक्त बन जाते हैं और जनता दिन बाय दिन प्रतिदिन नीचे चली जाती है, गर्त पर चली जाती है। तो हमें लगता है कि क्या यह जनतंत्र प्रणाली जनता को ठगने का एक की प्रणाली है? ये कब तक हम इसको बर्दाश्त करेंगे और यदि हम बर्दाश्त नहीं करेंगे तो इसका विकल्प क्या है? ये मेरा सवाल है। तो सवाल यही यही बार बार उठता है। फिर से मैं कहूँगा, क्या जनतंत्र के नाम पर जनता को हम ठग रहे हैं? क्या जनतंत्र के नाम पर राजनीतिक दल जनता को लगातार ठग रहे हैं? क्या जनता के, क्या जनतंत्र के नाम पर यह अविश्वास का खेल लगातार चलता रहेगा? ये कब तक चलेगा? आखिर कब तक हम इसे बर्दाश्त करेंगे? मैं आ, मेरे मित्र आ, से अनुरोध करता हूँ कि वो इस बारे में अपनी अपनी कुछ राय बताएं।
अशोक जी, आपने लोकतंत्र की और जनतंत्र की बात कही है। सत्तर साल से हम इस लोकतंत्र को भुगत रहे हैं, यूँ कहना चाहिए, क्योंकि हमारी जनता जो है वो सत्तर साल पहले भी ऐसी थी और आज भी वैसी है, क्योंकि भारत जो है वो गाँवों में बसता है और उन गाँवों में उन लोगों को रोटी, कपड़ा और मकान, तीन चीज़ों के अलावा कुछ नहीं चाहिए होता है। तो जो हमारा नेता है, जो हमारा लीडर है, जो हमारा राजनीतिक संरक्षक जिसको कहते हैं वो है, उसने हम लोगों को हमेशा से यही बताया है कि उसको रोटी भी मिलेगी, उसको कपड़ा भी मिलेगा और उसको मकान भी मिलेगा। लेकिन जिनको नहीं मिलता वो भी उनको वोट देते हैं, उनके पास जाते हैं, पाँच साल के लिए धोखा खाने के लिए ये कहते हैं कि अब तो हमारा काम कर दो, अब तो हमारा काम कर दो, लेकिन फिर भी वो काम होता नहीं है। और जो सत्तर साल पहले स्थिति थी जनता की और नेता की, वो बरकरार है और वैसी की वैसी है। ऐसी स्थिति में लोकतंत्र का और चुनाव का और राजनीति का क्या हाल है और कैसे होगा, ये हम इसका कोई भविष्य तो जान नहीं सकते। और फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि जो समाज का नेसेसरी इविल है, जिसको मानते हैं लोकतंत्र का, वो है राजनीति, वो है चुनाव, वो है विधानसभा, वो है लोकसभा। तो इन चीज़ों के माध्यम से ही हम ठगे जाते हैं और ठगे जाते रहेंगे।
मैं फिर आपसे एक छोटा सा ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि हमने देश के लिए जो जनतांत्रिक प्रणाली बनाई है, जो संसदीय व्यवस्था बनाई है, जिस प्रकार की हमारे यहाँ का जुडिशरी सिस्टम है, जिस प्रकार का एग्जीक्यूटिव सिस्टम है, क्या ये सारी बातें ढकोसला है? क्या ये बातें केवल सजावट के लिए बनाई गई है? क्या बुनियादी स्तर पर इनका कोई उत्तरदायित्व नहीं है? इनसे जुड़े हुए लोगों का किसी प्रकार का कोई मर्यादित आचरण नहीं है? क्या ये सब कुछ इसलिए है कि हमें एक ठगने के लिए खास प्रकार का ढांचा बना दिया गया है और दूर दूर तक किसी भी प्रकार से हमें अपनी आशाओं के अनुकूल न शिक्षा में हमें लाभ मिल रहा है, न स्वास्थ्य में लाभ मिल रहा है, न रोज़गार के अवसर मिल रहे हैं, न कृषि का अनुसंधान हो रहा है, न वैज्ञानिक स्तर पर बहुत बड़ी उपलब्धियाँ हो रही हैं, बल्कि ऐसा लगता है कि भ्रष्टाचार जिस तरह से देश का एक कैंसर बन चुका है भ्रष्टाचार का, उस भ्रष्टाचार ने और देश की बाकी राजनीतिक जो अव्यवस्था है उसने सब कुछ हमारी उपलब्धियों पर कुठाराघात किया है और जनता को ठगने का एक स्थायी रूप से उन्होंने एक ढांचा बना लिया है। तो मैं तो ये मानता हूँ कि संपूर्ण जो व्यवस्था है, जो राजनीतिक व्यवस्था है, जो यहाँ की नौकरशाही है, जो यहाँ की पत्रकारिता है, जो यहाँ की जुडिशरी है, वो किसी भी प्रकार पर, किसी भी प्रकार से जनतांत्रिक मूल्यों की सुरक्षा के लिए कोई स्थायी संकल्प या स्थायी समाधान हमारे सामने प्रस्तुत करने में असमर्थ साबित हो रही है।
ये जो आपने प्रश्न किया है, इसका सीधा संबंध समाज की अराजकता से है। और इस अराजकता का रूप जो है, हमें हमेशा चुनाव के माध्यम से मिलता है, हमें लोकसभा के माध्यम से मिलता है, हमें नए नए आंदोलनों के माध्यम से मिलता है। कभी बड़े जुडिशरी में के लोग फंस जाते हैं, कभी कार्यकारिणी के लोग फंस जाते हैं, या कभी मतलब जो विधान परिषद है उनके लोग फंस जाते हैं। तो हम ये जानते हैं कि इन लोगों के जो हमारे शोषण की उनकी प्रवृत्ति है, उससे हम नहीं बच पाते। तो आपने विकल्प की जो बात कही है, वो विकल्प जो है, वो हमारे सामने अभी तक तो आया नहीं है। और बार बार राजनीतिक पार्टियाँ ये कह रही है कि विकल्प आएँगे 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 तो सत्तर साल तक तो हमने एक को भुगता, फिर सत्तर साल और क्या आगे सत्तर साल तक भुगतेंगे? तो ऐसी स्थिति में वो जो विकल्प है, वो क्या है? विकल्प कैसा है और कौन लाएगा? विकल्प जनता लाएगी, डायरेक्टली लाएगी या नेता लाएँगे? सवाल तो असली सवाल तो ये है।
मेरा ये सोचना है कि जब देश आज़ाद हुआ, उस समय जो सबसे बड़ा जो संकट देश के सामने आया, वो पाकिस्तान बनने से आया। और पाकिस्तान की जब जिन्ना ने डिमांड की, उसके पहले पाकिस्तान की किसी प्रकार की कोई भूमिका नहीं थी। जिन्ना और मुस्लिम लीग के या मुस्लिम समुदाय के तमाम लोग राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए थे। किंतु एक खास वक्त में जब देश की आज़ादी की स्थिति हुई, उस समय जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग की और उसके जिद के वजह से पाकिस्तान बनाना पड़ा। और उसकी वजह से जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है, उनको अपने जीवन का सबसे बड़ा दुख, सबसे बड़ा संकट झेलना पड़ा और नोआखली में जाकर के उन्होंने अपने आप को ये महसूस किया जैसे उनसे सारे सपने छीन लिए गए हैं। गरीबों के लिए जो उन्होंने सपने देखे थे, देश की आज़ादी के जो सपने देश जनता ने देखे थे, वो सब छीन लिए गए। और बाद में सांप्रदायिकता का जो जहर, जातिवाद का जो जहर, जो राजनीतिक अवसरवादिता का जो जहर फैला, उससे देश बर्बाद हो गया। तो मैं ये मानता हूँ कि राजनीतिक पार्टियों ने कभी भी किसी स्तर पर भी शिक्षा, संस्कृति या सामाजिक मूल्यों और मर्दा, मर्यादाओं के प्रति ऐसा, ऐसी कोई कोशिश, कोई ऐसी मुहिम नहीं चलाई जिससे जनता को दिशा मिले, एक समुचित तरीके से विकास की तरफ़ बढ़ने का उनको आधार मिले, बल्कि पुनः बार बार मुझे कहना पड़ रहा है कि ठगा गया ठगा गया ठगा गया, जनता को लगातार ठगा गया।
मैं समझता हूँ कि हम जो आज इस चर्चा में बैठे हैं, वो सबसे ज़्यादा ठगे हुए लोग हैं। क्योंकि न तो हम इस बात को रोक पाते हैं कि हम अगले चुनाव में नहीं जाएँगे, न हम <clears throat> लोगों को ये बता पाते हैं कि जनता जाएगी या नहीं जाएगी। तीसरी बात ये है कि जो लोग वोट देने जाते हैं, वो भी दोषी हैं और जो वोट लेते हैं, वो भी दोषी हैं। मुझे ये पता है कि फला फला व्यक्ति मेरे चुनाव क्षेत्र का एक बहुत बड़ा करप्ट आदमी है, लेकिन वो एक ऐसी पार्टी को बिलोंग करता है जिसके प्रति मेरी आस्था है। तो उस पार्टी को मैं वोट दूँ या उस करप्ट आदमी को वोट दूँ? क्योंकि करप्ट आदमी का विकल्प नहीं है पार्टी के पास, और पार्टी के, पार्टी का विकल्प उस आदमी हमारे पास नहीं है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करें? हम तो वही स्थिति वापस आ गई कि हमने क्या किया, सत्तर साल पहले जैसे थे वैसे ही अब वापस आ गए। तो ऐसी स्थिति में हम, हमारे सामने जो ऊहापोह की स्थिति है, जो परेशानी की स्थिति है, मैं तो समझता हूँ कि ये चुनाव से ख़त्म होने वाली नहीं है। इसलिए चुनाव को ख़त्म करना चाहिए, चुनाव का विकल्प ढूंढना चाहिए, विधानसभा को ख़त्म करना चाहिए, विधानसभा का विकल्प ढूंढना चाहिए और लोकसभा को भी विकल्प ढूंढना चाहिए, क्योंकि ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं जिन्होंने जनता को सत्तर साल तक ठग लिया और सत्तर साल बहुत बड़े होते हैं। मैं तो अभी अस्सी साल का ही हूँ, दस साल पहले से मैं ये देख रहा हूँ कि ऐसा हुआ है। तो फिर आगे क्या सत्तर साल तक मेरे बच्चे भी यही देखेंगे?
ये बहुत ही चुनौतीपूर्ण बात आपने कही और मैं बिल्कुल आपसे सहमत नहीं हूँ कि हम जनतांत्रिक जो मर्यादाएँ हैं, देश की जो जनतांत्रिक प्रणाली है, संसदीय प्रणाली है, उसमें ऐसा कुछ परिवर्तन करें कि वोट देने के अपने अधिकार से वंचित हो जाए, चुनाव की व्यवस्था को हम समाप्त कर दें और जनतांत्रिक जो मूल्य हैं, मर्यादाएँ उनको भूल जाएँ। बल्कि कोशिश इस बात की होनी चाहिए कि जो मतदाता है उसे जागरूक किया जाए, उसे शिक्षित किया जाए, उसको सही तरह समझाया जाए कि तुम्हारे वोट की, तुम्हारे मत की क्या वैल्यू है और किस प्रकार से तुम्हें मतदान करना चाहिए, किन आधारों पर तुम्हें मतदान करना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है कि यदि दागित छवि वाले उम्मीदवारों को कोई पार्टी खड़ी करती है तो पार्टी की छवि खराब होती है, उसमें उनको निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति को सपोर्ट नहीं करना चाहिए, चाहे कोई भी किसी पार्टी का व्यक्ति हो। तो पहली बात तो मैं मानता हूँ कि ऐसे किसी भी उम्मीदवार को, ऐसे किसी भी कैंडिडेट को जो पार्टी समर्थित जिनका करती है और जिनकी छवि खराब है, जिनके खिलाफ कोर्ट कचहरियों मुकदमे चल रहे हैं और जिनके खिलाफ जो लोग जेल जा चुके हैं, जो जमानतों पर जो चल रहे हैं, ऐसे लोगों को यदि पार्टियाँ चुन करके अपना उनका उम्मीदवार भी बनाती है तो मतदाता का ये एक आधार बनता, मतदाता का ये एक कहना चाहिए उद्देश्य होना चाहिए कि वो ऐसे व्यक्ति को चुनाव नहीं, उसका, उसको मतदान नहीं दे, बल्कि हमेशा इस बात का कोशिश करे कि जो अच्छी छवि वाला व्यक्ति हो, जो पढ़ा लिखा हो, जो समझदार हो, जिसकी नैतिक मूल्य मर्यादाओं में जिसका, जिसकी पृष्ठभूमि अच्छी हो और जो देश के विकास में सही तरीके से जो योगदान दे सकता हो, ऐसे ही उम्मीदवार को चुनना चाहिए। बल्कि जनता को इस बात का लगातार दबाव डालना चाहिए, चुनाव सभाओं में जाकर के, चुनावों के दफ्तरों में जाकर के, पार्टियों के कार्यालयों में जाकर के दबाव, चुनाव अधिकारी जनता को दबाव डालना चाहिए कि किस प्रकार के कैंडिडेट्स को वो प्राथमिकता दें, किस प्रकार के कैंडिडेट को चुनाव के लिए उचित समझें या अनुचित समझें। तो ये मर्यादा, ये जो दायित्व है वो जनता का भी। जनतांत्रिक मूल्यों और मर्यादाओं पर खड़े हुए देश के भविष्य, देश के वर्तमान और देश की परंपराओं के प्रति एक सजग प्रहरी बनकर यदि मतदाता मतदान की तरफ देखता है, मतदाता मतदान देता है, तो हम जनतांत्रिक मूल्यों की रक्षा कर सकते हैं। यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो बार-बार हमें ठगा जाएगा, बार-बार ये चीज़ सामने आएगी कि इस जनतंत्र, इस जनतांत्रिक व्यवस्था की हमें ज़रूरत नहीं है। हमें बार-बार संसदीय प्रणाली पर अविश्वास पैदा होगा और हम दूसरे विकल्पों की तरफ जाएंगे। इसके लिए हम स्पष्ट रूप से सामने देख रहे हैं कि आज आतंकवाद, आज जातिगत विद्वेष, आज जिस प्रकार की मूल्य मर्यादाएं टूट रही हैं, जिस प्रकार का भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, ये सारे कारण इस कारण इसलिए है कि हमने जनतांत्रिक मूल्यों को, मर्यादाओं को ठीक से समझने में कहीं गलती की है। हमें इस बात का पूरा, पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने भारतीय जनतंत्र की जो खूबियां हैं, जो बुनियाद है, जो इसकी जो विशेष विशेषता है, उनकी सुरक्षा करें और जनतंत्र को मजबूत बनाएं, ताकि हमें बार-बार कहीं ऐसा नहीं लगे कि इस बार फिर हम ठगे गए, इस बार फिर जनता और जनतंत्र के प्रति हमारा विश्वास टूट गया। हमें निश्चित रूप से सबल, सशक्त और संभावनाओं वाले जनतंत्र की ज़रूरत है। उसके बिना जनतंत्र का कोई अर्थ नहीं है। यदि ऐसा जनतंत्र जो लंगड़ा हो, जो टूटा हुआ हो, जो बिखरा हुआ हो, जिसके, जिसका कोई आधार नहीं हो, यदि वो जनतंत्र हमें सौंप दिया गया है, हमारे ऊपर थोप दिया गया है, तो हमें उसका बहिष्कार करना चाहिए, हमें उसे ठोकर मार करके उसको बाहर निकाल देना चाहिए और हमें स्वस्थ जनतंत्र की दिशा में काम करना चाहिए। ये तभी संभव होगा जब जनता एकजुट होगी, जब जनता के विश्वास एक साथ, एक आस्था के साथ जनतंत्र की लड़ाई में, मुहिम में हम सब लोग शामिल होंगे और देश के भविष्य के प्रति आशावान होंगे।